रादे रादे मित्रो मित्रो अप लोग रादा क्रिष्म के अपकमिंग एपिशोब में देखेंगे कि क्रिष्म रादा से कता है कि ये कारण था कि मैं अपना वाशुरी डुन्द नहीं पारा था केंकि तुम्हें महारास की घोसना करनी थी तो रादा करती है आज तक के सबसे भी लच्छन राज होगा रादा क्रिश्म के मद्ध जिसे देखने के लिए समस्त स्रिष्टी आतुर होगी तो क्रिश्म करता है और तुम्हारे संख्या भी तो ये उन्हें जाकर ये बताते हैं फिर राधा चुटकी बजाती है और रुका हुआ समय को फिर से निरतार कर देती है तो विसाखा करती है तुम दोनों एक दूसरे को देखकर इतने प्रसन क्यूं हो रहे हो तो राधा करती है कुछ नहीं बस मैं एक एगोसना करना चाहती थी मैं एक महरास का आयुजन कर रही हूँ जिसमें मैं कृष्ण और तुम सब हम सब मिलकर राज करेंगे तो विसाखा करती है कितना आनंद आएगा तो क्रिष्ण करता है आनंद तो आएगा किन्दू सभी को आमन्तरित भी तो करना होगा तो राधा रती है सबसे पुरूय करना यो सुदा मैया को हम अंतरित करना चाती हूँ फिर राधा वहां से चली जाती है तो कृष्ण सक्यों से काता है जो मैं घोसना करना चाता था वो घोसना तो हो गया तो ललिता काती है तो अब तुम हमारे साथ समय वैतित करोगे ना तो कृष्ण काता है एक एक साथ समय वैतित करूंगा तो विसाखा काती है बस यही सुनना चाहते थे प्रिस्म फिर वहां से सभी सक्याँ चली जाती है फिर आप लोग आगे देखें गेकी महादेव कहता है अब तो तुम्हें ग्यात हो गया होगा गोरी की प्रिस्म ने बाडराम के हां तो जो नेवता पहले भेजवाय था और किस विसेश उस्सों के लिए था तो माता पार्वति काती है मुझे तो सब कुछ ग्यात हो गया है किन्तु एक बात का ध्यान रहे यदि राधा को ग्यात हुआ कि क्रिस्म ने सब कुछ पाले से ही सोच कर किया है तो यह योजना आपको और आपके क्रिस्न दोनों को पत्यंत भारी पड़ेगी तो महादेव काते हैं ऐसा भी कुछ नहीं होगा स्री क्रिस्न उन्हें पता ही नहीं चलने देंगे तुम देख लेना फिर आप लोग आगे देखेंगे कि परग्राम क्रिस्न से काता है अब मैं समझ गया कि यहां यह सब हो क्या रहा था तुमने स सब कुछ पहले से ही सोच कर रखा था ना तुमने पहले ही हष्ट सक्यों और महादेव को ने अता भेजवा दिया था तुम बस रादा के मुख से कहलवाना चाते थे ताकि उसे लगे कि यह सब उसने किया है तो क्रिस्न करता है जो आपने कहा वो सत्य है किन्तु यह बात आ अगे देखेंगे कि माता परवती महादेव से करती है अभी तो रादा और क्रिस्ने ने महारास की केवल घोसना की है और आप कितना प्रसंद लग रहे हैं तो महादेव करते हैं प्रसंद क्यूं ना हूं यह घोसना करने से पुर्वा अमंत्रन पत्र मुझे मिला था अब मह महारास में भाग लेने के लिए पर्थम अमंत्रित मैं हूँ तो सबसे पहले साज मुझे भी तो होना पड़ेगा तो माता पारवति काती हैं मुझे तो ऐसा प्रतित हो रहा है ये महारास अत्यंत दिव और अद्बूद होने वाला है तो महा देवकाता है इसलिए मैंने सभी देवी देवताओं को पहले से ही हमंत्रन कर लिया हूँ तो माता पारवति काती है आप क्यों कर रहे हैं तो महा देवकाते हैं मेरे अरध्या के परते क्रास प्रेम से परिपूर्ण होता है संसार में प्रेम का संचार करता है इसलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई भी इस अ करती है क्या बात है आज प्रता से ही सारे बच्चे दिखाए नहीं दे रहे हैं तभी वहां राधा आती है और करती है एक ऐसा उस्साव जो समस्त विंदावन में प्रसंता भर देगा दूर दूर तक इसी उस्साव की ही गुंज होगा कैंकि हम एक महां अयुस्साव की तयारी कर रहे हैं यह रासकल से ही होगा इसलिए आप सज हो जाईए और सब कुछ निचित कर लिजिए क्योंकि इस महारास में बहुत से लोग आने वाले हैं और हम सब मिलकर उस्साव मनाएंगे तो यह सुदा करती है मेरे मन में भी यही थी कि उस्साव हो और हम सब मिलकर यह उस् ती थी इसलिए मैं आपकी प्रसंता के लिए किया हूं और इस रास की पूरी तैयारी दाव कर रहे हैं दाव तो यहां आने वाले थें आपका आशिरवाद लेने फीर आप लोग आगे देखेंगे कि क्रिश्न अश्ट सक्यों से काता है मुझे आवास हुआ है कि मेरे सारे प्रिय सक्यां यहां वे रास के लिए कुछ लेने के लिए आवश्ट से ही आएंगे मैं कुछ सहता कर दूँ तो विसा काती है इसकी कोई आऊ सकता नहीं है तुम बस अपना वचन याद रखना कि तुमें हम सब के साथ रास करना है तो क्रि अपना दिया हुआ वचन कभी नहीं भूलता है फिर आप लोग आगे देखेंगे कि राधा बल्राम से करती है मैं मा और यह सुदा मैया को यहीं बता रही थी कि समस्थ तयारी की उतरदाई तुदाव को दिया हूं तो मित्रो इस वीडियो में इतना ही मित्रो आप लोगों को आगे और भी बहुत कुछ देखने को मिलेगा तो मित्रो जल्द मिलता हूं और एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए राधे राधे